Hello everyone, success to sociology पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और इस चैनल को और लोगों तक शेयर कर दीजिए। तो आप सबको तो पता ही है कि ये Sociology की क्लास है और यहाँ पर Sociology का PRACTICE SET होता है। Sociology से संबंधित कोई भी एग्जाम हो, सबके लिए ये क्लास महत्वपूर्ण होने वाली है। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन से ध्रुवीय परिस्थिति के उदाहरण है? सही उत्तर के लिए नीचे दिए गए कूट की सहायता से चयन कीजिए। भाई, यजमान, पति पत्नी, माता पिता। केवल एक व दो, केवल तीन व चार, केवल एक दो व तीन, एक दो तीन और चार। ध्रुवीय परिस्थिति के उदाहरण कौन है इसमें? तो ध्रुवीय परिस्थिति में पति पत्नी, माता पिता ये सभी आते हैं। और ध्रुवीय परिस्थिति यानी कि पोलर स्टेटस, इसकी अवधारणा जो है रॉबर्ट बीरस्टेड ने दी थी। इसमें जो है कुछ उनके इनके इस अवधारणा के अनुसार कुछ परिस्थिति ऐसी होते हैं जो जोड़े के रूप में होती हैं, उसे जो है पोलर स्टेटस कहते हैं। तो इसका तीन और चार ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है, पति पत्नी और माता पिता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिवार के अध्ययन के परिप्रेक्ष्य में निम्नलिखित में से किसने भूमिका सौदेबाजी की अवधारणा का प्रयोग किया? विलियम जे गुडे, इलियट एवं मैरी लुंडबर्ग मॉर्गन। परिवार के अध्ययन के परिप्रेक्ष्य में निम्नलिखित में से किसने भूमिका सौदेबाजी की अवधारणा का प्रयोग किया है? तो भूमिका सौदेबाजी की अवधारणा ये विलियम जे गुडे ने दी है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। विलियम जे गुडे एक निराशावादी विचारक हैं जो यह मानते हैं कि परिवार धीरे धीरे समाप्ति की ओर जा रहा है, क्योंकि इसके सारे कार्य किसी न किसी संस्था के द्वारा किए जाने लगे हैं। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइपोगैमी क्या है? किसी कन्या का निम्न वर्ग या जात के पुरुष से विवाह, जात के बाहर विवाह, एक कन्या का एक उच्च, एक कन्या का एक पुरुष से विवाह, किसी कन्या का उच्च वर्ग या जात के पुरुष से विवाह। हाइपोगैमी क्या है?
तो हाइपोगैमी में लड़की का जो है अपने से नीचे कुल के पुरुष से विवाह किया जाता है। तो इसका राइट आंसर है कन्या का निम्न वर्ग या जात के पुरुष से विवाह, ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। हाइपोगैमी में कन्या जो है निम्न वर्ग के पुरुष से विवाह करती है और हाइपरगैमी में अपने से उच्च कुल के पुरुष से विवाह करती है। तो इसमें ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉर्गन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा परिवार का उद्विकास का सही क्रम है? मॉर्गन के अनुसार बताना है कि परिवार का उद्विकासी क्रम कौन सा सही है। मॉर्गन ने परिवार के पांच प्रकार के उद्विकासी क्रम में पांच परिवार के पांच प्रकार बताए हैं, तो इनमें सही कौन सा है? समरक्त, युगल, समूह विवाही, पितृसत्तात्मक, एक विवाही। युगल, समूह विवाही, समरक्त, पितृसत्तात्मक, एक विवाही। समरक्त, समूह विवाही, युगल, पितृसत्तात्मक, एक विवाही। समरक्त, पितृसत्तात्मक, युगल, समूह विवाही, एक विवाही। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा? इसमें राइट आंसर है उन्होंने सबसे पहले समरक्त परिवार के बारे में बताया है, उसके बाद समूह विवाही, फिर युगल परिवार, तब चौथे नंबर पर पितृसत्तात्मक है और पांचवें नंबर पर एक विवाही परिवार है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिजले की भारतीय जनसंख्या संबंधी वर्गीकरण में निम्नलिखित में से किसी एक प्रजाति का उल्लेख नहीं किया गया है। इंडो आर्यन, इंडो भूमध्य क्षेत्रीय, आर्य द्रविड़ियन, मंगोलायड। हर्बर्ट रिजले की भारतीय जनसंख्या संबंधी वर्गीकरण में निम्नलिखित में से किस एक प्रजाति का उल्लेख नहीं किया गया है? रिजले ने अपनी पुस्तक द पीपुल ऑफ इंडियन में भारत के तीन मूल जातियों का वर्णन किया था, द्रविड़, मंगोलायड और इंडो आर्यन। द्रविड़, मंगोलायड और इंडो आर्यन। इन्होंने इंडो भूमध्य क्षेत्रीय के बारे में नहीं बात की है। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने नृजात केंद्रवाद की अवधारणा को दिया है? समनर, गिडिंग्स, कूले, दुर्खीम।
नृजाति केंद्रवाद की अवधारणा डब्ल्यू जी समनर ने उन्नीस सौ छह ईस्वी में दी है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। यह एक ऐसी मनोवृत्ति है जिसके अनुसार व्यक्ति अपने समूह, जाति, प्रजाति, समाज अथवा संस्कृति को अन्य प्रजाति के अथवा सांस्कृतिक समूह की अपेक्षा श्रेष्ठ मानता है तथा दूसरे के प्रति घृणा, द्वेष, संदेह, उदासीनता, अरुचि जैसे मनोभावों को प्रकट करता है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र में किसने सर्वप्रथम सामाजिक संरचना की अवधारणा का प्रयोग किया? Karl Marx, Max Weber, Herbert Spencer, Emile Durkheim. समाजशास्त्र में सामाजिक संरचना की अवधारणा का प्रयोग किसने किया है? तो समाजशास्त्र में हर्बर्ट स्पेंसर ने सामाजिक संरचना शब्द का प्रयोग किया है और मानव शास्त्र में एल एच मॉर्गन ने सामाजिक संरचना का प्रयोग किया है और समाजशास्त्र में हर्बर्ट स्पेंसर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से यह किसका विचार है कि सामाजिक संरचना का सामाजिक यथार्थ से कोई लेना देना नहीं? Parsons, Herbert Spencer, Levi Strauss, Edmund Leach. सामाजिक दुनिया संरचना को इन्होंने सामाजिक दुनिया का मॉडल समझा है और उसे संरचनावादियों की वास्तविकता नहीं समझा है। एलिमेंट्री स्ट्रक्चर ऑफ किनशिप पुस्तक में लेवी स्ट्रास ने ये कोटेशन दिया है। Option third right answer. Next question है, श्रीनिवास के अनुसार पश्चिमीकरण की प्रक्रिया में वृद्धि संस्कृतिकरण की प्रक्रिया को मंद करती है, संस्कृतिकरण की प्रक्रिया को तीव्र करती है, संस्कृतिकरण की प्रक्रिया को न तो मंद करती है न ही तीव्र करती है, उपर्युक्त में से कोई नहीं। श्रीनिवास के अनुसार पश्चिमीकरण की प्रक्रिया में वृद्धि। एम एन श्रीनिवास के अनुसार पश्चिमीकरण की प्रक्रिया में वृद्धि संस्कृतिकरण की प्रक्रिया को तीव्र करती है। Option second right answer. Next question है, टैलकॉट पार्सन्स के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी सामाजिक व्यवस्था में रचना एवं निरंतरता में आधारभूत प्रक्रिया है? लक्ष्यपूर्ति, एकीकरण, संस्थाकरण, अनुकूलन। पार्सन्स के अनुसार कौन सी सामाजिक व्यवस्था में रचना एवं निरंतरता में आधारभूत प्रक्रिया है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन थर्ड, संस्थाकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सामाजिक संरचना का तत्व नहीं है? सामाजिक भूमिका, सामाजिक परिस्थिति, आदर्श शून्यता, मानक। एक सामाजिक संरचना का तत्व नहीं है। आदर्श शून्यता यह सामाजिक संरचना का तत्व नहीं है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गतिशीलता का वर्गीकरण अंतर पीढ़ीगत व्यवसायिक गतिशीलता एवं एक पीढ़ीगत व्यवसायिक गतिशीलता के रूप में किसने किया? सोरोकिन, पार्सन्स, ऑगबर्न, लिपसेट एवं बेंडिक्स। अंतर पीढ़ीगत व्यवसायिक गतिशीलता और एक पीढ़ीगत व्यवसायिक गतिशीलता के बारे में किसने बताया है? तो option third, option four right answer है। लिपसेट एवं बेंडिक्स ने उन्नीस सौ उनसठ में social mobility in industrial society में व्यवसायिक गतिशीलता के दो रूप बताए थे, अंतर पीढ़ीगत व्यवसायिक गतिशीलता और अंतरा पीढ़ीगत व्यवसायिक गतिशीलता। Option four right answer. Next question है, किसने यह विचार प्रतिपादित किया है कि धार्मिक विचारों से आर्थिक विकास प्रभावित होता है? Emile Durkheim, Karl Marx, Max Weber, Adam Smith. धार्मिक विचारों से आर्थिक विकास प्रभावित होता है, यह परिभाषा किसने दी है? मैक्स वेबर ने प्रोटेस्टेंट धर्म को पूंजीवाद के विकास का कारण माना है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संप्रदाय निर्दिष्ट करता है एक प्रकार के धार्मिक पंथ को, एक प्रकार के चर्च को, एक प्रकार के धार्मिक संगठन को, एक प्रकार के धार्मिक महानगर को। संप्रदाय निर्दिष्ट करता है तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन थर्ड, एक प्रकार के धार्मिक संगठन को। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनजातियों को पिछड़ा हिंदू किसने कहा? Shyamacharan Dubey, Verrier Elwin, Govind Sadashiv Ghurye, J H Hutton. जनजातियों को पिछड़ा हिंदू किसने कहा है?
जनजातियों को पिछड़ा हिंदू जी एस घुरिये ने कहा है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। उन्नीस सौ उनसठ में द शेड्यूल्ड ट्राइब पुस्तक में इन्होंने जनजातियों को हिंदू जातियों का अंग मानते हुए कहा है कि जनजातियां वस्तुतः पिछड़ी हिंदू जातियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित राज्यों में से किसमें अनुसूचित जातियों की जनसंख्या का अस्तित्व नहीं है? झारखंड, सिक्किम, मिजोरम, नागालैंड। किस किस राज्य में अनुसूचित जातियों की जनसंख्या का अस्तित्व नहीं है? राइट आंसर है इसका ऑप्शन फोर, नागालैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सी उत्तरांचल में निवास करती है? बिरहोर, भील, टोडा, राजी। कौन सी जनजाति उत्तरांचल में निवास करती है? राइट आंसर है ऑप्शन फोर, राजी जनजाति। उत्तरांचल की प्रमुख जनजातियों में राजी, थारू, भोटिया, खस, भुक्सा, जौनसारी, शौक, माहीगिरी आदि हैं। और बिरहोर बिरहोर झारखंड की जनजाति है, भील मध्य प्रदेश की है, टोडा तमिलनाडु की जनजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित जनजातियों में से किस एक में भ्रातृ बहुपति विवाह पाया जाता है? भ्रातृक बहुपति विवाह, नायर, खासी, गंगू, संथाल। भ्रातृक बहुपति विवाह का मतलब जिसमें भाई आप, जिसमें सभी पति जो है आपस में भाई होते हैं, तो यह जो है नायर जनजाति में पाया जाता है। Option first right answer. Next question है, मंडल आयोग ने निम्नलिखित मापदंडों में से किसको अन्य पिछड़े वर्ग के चयन का आधार माना है? जाति, वर्ग एवं आर्थिक पिछड़ापन, सामाजिक, शैक्षणिक, आर्थिक पिछड़ापन, सामाजिक, राजनैतिक, शैक्षिक पिछड़ापन, सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक पिछड़ापन। राइट आंसर क्या होगा? मंडल आयोग। मंडल आयोग का गठन जनता सरकार द्वारा उन्नीस सौ उन्यासी में बीपी मंडल की अध्यक्षता में पिछड़ा वर्ग के आरक्षण से संबंधित मामलों में सुझाव देने के लिए किया गया था। इसका आधार था सामाजिक, शैक्षिक और आर्थिक पिछड़ापन। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिवीक्षा विवाह की प्रथा निम्नलिखित में से किस जनजाति में पाई जाती है? खरिया, कुकी, गोंड, भील। परिवीक्षा विवाह।
परिवीक्षा विवाह ये मणिपुर की कुकी जनजाति में पाया जाता है। Option second right answer. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सी सामाजिक प्रक्रिया नहीं है? संघर्ष, एकीकरण, सामाजिक विघटन, संवेदनशीलता। इनमें से कौन सामाजिक प्रक्रिया नहीं है? तो संवेदनशीलता ये सामाजिक प्रक्रिया नहीं है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैकाइवर एवं पेज ने संघर्ष के स्वरूप को बताया है। आंशिक एवं पूर्ण, वैयक्तिक एवं सामूहिक, प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष, राजनैतिक एवं अराजनैतिक। मैकाइवर एवं पेज ने मैकाइवर एवं पेज ने संघर्ष को किस भाग में बांटा है? मैकाइवर एवं पेज ने संघर्ष को प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष संघर्ष में बांटा है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव प्राणियों में समाजीकरण की प्रक्रिया होती है विभिन्न अंतरालों पर, संपूर्ण जीवन भर, बाल्यकाल में, युवा अवस्था में। मानव प्राणियों में समाजीकरण की प्रक्रिया होती है तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन सेकंड, संपूर्ण जीवन भर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमार जनजाति का अध्ययन सर्वप्रथम किसने किया था? धीरेन्द्र नाथ मजूमदार, श्यामाचरण दुबे, रॉबर्ट रेडफील्ड, ललिता प्रसाद विद्यार्थी। मध्य प्रदेश की कमार जनजाति का अध्ययन किसने किया था? मध्य प्रदेश की कमार जनजाति का अध्ययन श्यामाचरण दुबे ने किया था। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। और झारखंड की हो जनजाति का अध्ययन मजूमदार ने किया था। रॉबर्ट रेडफील्ड ने अंडमान निकोबार की जरना जनजाति का अध्ययन किया था और एलपी विद्यार्थी ने झारखंड की मालेर जनजाति का अध्ययन किया था। ललिता प्रसाद विद्यार्थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित संगठनों में से कौन सा एक प्रतिस्पर्धा एवं संघर्ष दोनों पर आधारित है? एक नातेदारी संगठन, एक धार्मिक संगठन, एक औद्योगिक संगठन, एक सजातीय संगठन।
कौन सा एक प्रतिस्पर्धा एवं संघर्ष दोनों पर आधारित है? राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, औद्योगिक संगठन में प्रतिस्पर्धा एवं संघर्ष दोनों पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुनर्सामाजिकरण का अर्थ है समाज के परंपरागत मूल्यों को सीखना, जो पहले सीखा गया उसे भूल जाना, सीखे हुए सामाजिक व्यवहार को मूल्यों, आदर्शों एवं व्यवहार की नई व्यवस्था उसमें बदल देना, पूर्व निर्धारित एवं पूर्व नियोजित व्यवहार के नियमों को सीखना। राइट आंसर क्या होगा इसमें? पुनर्सामाजिकरण का अर्थ है, राइट आंसर है इसका ऑप्शन थर्ड, सीखे हुए सामाजिक व्यवहार को मूल्यों, आदर्शों एवं व्यवहार की नई व्यवस्था से बदल देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष सहयोग का उदाहरण है? साथ साथ खेलना, साथ साथ पूजा करना, साथ साथ गीत गाना, अपने लिए काम करना। एक और दो, तीन और चार, एक दो और तीन, दो तीन और चार। राइट आंसर क्या होगा इसमें? प्रत्यक्ष सहयोग का उदाहरण क्या है? प्रत्यक्ष सहयोग का उदाहरण है साथ साथ खेलना, साथ साथ पूजा करना, साथ साथ गीत गाना। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है, एक दो और तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अवधारणाओं में से किस एक पर अगस्त कॉम्टे ने सामाजिक परिवर्तन के अध्ययन हेतु विशेष बल दिया? प्रत्यक्षवाद, विज्ञानों का संतरण, सामाजिक प्रगति, सामाजिक व्यवस्था। अगस्त कॉम्ट ने सामाजिक परिवर्तन के अध्ययन हेतु बल दिया है। राइट आंसर है इसका ऑप्शन थर्ड, सामाजिक प्रगति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विचारकों का कौन सा समूह सामाजिक परिवर्तन के चक्रीय सिद्धांत का समर्थन करता है? Comte, Marx, Pareto, Comte, Spencer, Morgan, Sorokin, Pareto, Toynbee, Spencer, Veblen, Marx. कौन सा समूह सामाजिक परिवर्तन के चक्रीय सिद्धांत का समर्थक, समर्थन करता है? कॉम्टे और मार्क्स ये रेखीय से हैं, कॉम्टे, स्पेंसर, मॉर्गन ये सब रेखीय से हैं। और ऑप्शन फोर में ये जो है मार्क्स जो है ये रेखीय से हैं, Sorokin, Pareto, Toynbee. Option third right answer है। ये तीनों चक्रीय सिद्धांत से संबंधित हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, परंपरागत भारतीय समाज में जातिगत गतिशीलता मुख्य रूप से घटित हुई है। संस्कृतिकरण के द्वारा, शिक्षा के द्वारा, जात आंदोलन द्वारा, प्रवसन के द्वारा। परंपरागत भारतीय समाज में जाति गतिशीलता मुख्य रूप से घटित हुई है। परंपरागत समाज के बारे में पूछा है। परंपरागत समाज में जात गतिशीलता संस्कृतिकरण के द्वारा घटित हुई। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। तो आज की क्लास बस यहीं तक। आशा है आप सबको ये क्लास पसंद आएगी। क्लास पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस चैनल से और ज़्यादा लोगों को तक जोड़िए और लोगों को जोड़िए ताकि ये क्लास कंटिन्यू ऐसे ही चलती रहे। Thank you.